तो हेलो एवरीवन, एक और न्यूज़ जो आज के ही दिन आ चुका है। आज का पहला न्यूज़ जो था वो था हमारे फिच रेटिंग्स के ऊपर कि अदानी ग्रुप के ऊपर एक न्यूज़ आई थी, उस पर हमारा पहला वीडियो था। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो आपको यहाँ पे कहीं पे कार्ड पे मिल जाएगा, मतलब ऊपर आई बटन पे, या फिर आपको मिल जाएगा लास्ट के एंड स्क्रीन पे आपको जो कार्ड्स दिखते हैं उसमें मिल जाएगा, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं सब जगह लिंक्स डाल दूंगा, तो आप वहाँ से जा करके देख सकते हो। अगर आपको बाई चांस कहीं नहीं मिलता है तो आप डायरेक्टली चैनल पे जा करके भी देख सकते हो। सो वापस आते हैं आज के वीडियो पर। तो आज का वीडियो एक न्यूज़ के ऊपर है जो कि viral acharya जी के ऊपर है। अब viral acharya जी कौन है, तो यहाँ पे देख सकते हो इंडियन इकोनॉमिस्ट है ये। और अगर मैं अबाउट आपको थोड़ा पढ़ करके बताऊं तो यहाँ पे Viral V Acharya is an Indian economist who was appointed as deputy governor of Reserve Bank of India. He also served as a member of advisory council of RBI Academy and was a member of Academic Council of National Institute of Securities Market, Securities and Exchange of Board since 2014। मतलब यहाँ पे सबसे पहली बात तो ये इंडियन इकोनॉमिस्ट है और उसके बाद रिजर्व बैंक में भी काम कर चुके हैं, rbi में डेप्यूटी गवर्नर, तो बहुत बड़े आदमी है और ऑब्वियसली इकोनॉमिस्ट है। तो उन्होंने क्या कहा है इकोनॉमी को लेकर के, उस पर ही बात है। तो न्यूज़ पे चलते हैं। अब मैंने आपको इंट्रोडक्शन दे दिया कि एक्चुअली viral acharya जी है कौन। तो इन्होंने क्या कहा है आप ये देखो, breakup India's biggest conglomerate firms. यहाँ पे इतना ही न्यूज़ है, बस इन्होंने यही चीज़ कहा है कि breakup India's biggest conglomerate firms, जो बहुत बड़े ग्रुप हो चुके हैं, बहुत बड़े फर्म्स हो चुके हैं, उन्हें ब्रेक किया जाना चाहिए, तो ही हमारा जो है इन्फ्लेशन, एक्चुअली ये जो न्यूज़ है ये इन्फ्लेशन रेट को लेकर के है और मैं आगे बताऊंगा। Former RBI deputy governor Viral Acharya ji ने कहा है। अब एक्चुअली क्या हुआ मैं आपको बताता हूँ, तो मैं यहीं पे आपको बताता हूँ, थोड़ा वाइट स्क्रीन यहाँ पे है तो आप इस चीज़ को समझना। यहाँ पे इन्फ्लेशन लगातार राइज कर रहा है, हम सबको पता है। जिस दिन यहाँ पे मीटिंग होती है और या तो 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाए जाते हैं या 50 बढ़ाए जाते हैं, इस तरह से जो इन्फ्लेशन को राइज किया जाता है, मतलब जो भी इंटरेस्ट रेट है उसको राइज किया जाता है क्योंकि इन्फ्लेशन राइज कर रहा है। इंटरेस्ट रेट को राइज किया जाता है क्यों? क्योंकि इन्फ्लेशन को कंट्रोल में लाया जा सके। अब आपको पता होगा सिक्स, सिक्स परसेंट जो है वो हायर लिमिट है, मतलब अगर 6% के ऊपर इन्फ्लेशन निकलता है तो rbi के लिए या फिर कहीं के लिए भी वो बहुत ज़्यादा डेंजरस, मतलब एक तरह से आप कह लो वो कंट्रोल से बाहर चला जाता है। तो 6% के अंडर अगर रहता है तो फिर ठीक होता है, जितना कम हो उतना अच्छा। मतलब 2 से 6%, मैंने आपको शायद आपको पता भी होगा कि 2 से 6% जो है वो एक रेंज है, अगर इस रेंज के अंडर में रहता है तो इन्फ्लेशन काफ़ी अच्छे रेंज में है, अगर इससे निकलता है तो फिर rbi के लिए प्रॉब्लम हो जाती है, चाहे 6 से बाहर चले जाए या फिर 2 से अंदर आ जाए, दोनों में प्रॉब्लम है। तो अभी जो है अराउंड 6 से तो ऊपर ही है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, 6.5 के आसपास है। तो यहाँ पे इसलिए लगातार इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज़ किया जा रहा है। फेड भी कह लो, फेड कह लो, rbi कह लो, सब इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज़ कर रहे हैं। शक्तिकांता दास जी जो अभी गवर्नर है वो भी रेट को इंक्रीज़ कर रहे हैं बार बार। फेड भी वही चीज़ कर रहा है कि 25 को भी बढ़ा दिया, कभी कुछ कर दिया। तो इससे क्या होता है कि फेड इंक्रीज़ तो कर रहा है, इंटरेस्ट रेट इंक्रीज़ हो रहा है, लेकिन यहाँ पे इन्फ्लेशन उतनी जल्दी नीचे नहीं आ रहा है। तो इन्होंने एक सॉल्यूशन बताया है। इन्होंने कहा है कि अगर ऐसा किया जाए कि जो बड़े कॉन्ग्लोमेरेट फर्म्स है, जो बड़े कंपनीज है, जो Monopoly बना चुके हैं, उनको किसी तरह से ब्रेक करना होगा। अगर वो ब्रेक होते हैं, अब क्यों ये है ये मैं आपको आगे बताऊंगा न्यूज़ में, मैं आपको अभी बेसिक बता रहा हूँ ताकि आपको आगे न्यूज़ आप कनेक्ट कर पाओ न्यूज़ से। ओके, सो यहाँ पे जैसे जैसे इन्फ्लेशन रेट को राइज किया जा रहा है तो वैसे और प्रॉब्लम्स इंक्रीज हो रही है और इंटरेस्ट रेट को भी उसके पीछे पीछे जैसे जैसे इन्फ्लेशन जा रहा है ऊपर उसी तरह से इंटरेस्ट रेट को भी ऊपर ले जाया जा रहा है और हो सकता है इसके बाद फिर से इंक्रीज किया जाए, तो जो भी होगा वो देखा जाएगा। तो इन्होंने एक चीज़ कहा है कि अगर ऐसा होता है कि यहाँ पे बड़े कंपनीज, यहाँ पे भी आप देख सकते हो ब्रेकअप इंडियाज बिगेस्ट कंपनीज, तो अगर बड़े कंपनीज को ब्रेक किया जाए, ब्रेक किया जाए मतलब ऐसा नहीं कि उन्हें तोड़ दिया जाए, उन्हें बंद कर दिया जाए, ये चीज़ नहीं है, मतलब उनका जो Monopoly है उसको ख़त्म किया जाए। तो यहाँ पे ये इन्फ्लेशन जो है बार बार जो सिक्स परसेंट के ऊपर भाग जाता है और बार बार इंटरेस्ट रेट को राइज किया जाता है, ये चीज़ हमें नहीं करना होगा और ये इंडिया के लिए स्पेसिफिकली इन्होंने कहा है। तो जो भी है अब फिर से न्यूज़ पे चलते हैं, तो न्यूज़ पे फिर से चलते हैं। यहाँ पे देख सकते हो द बिग फाइव कंसिस्टिंग, यहाँ पे देखो बिगेस्ट कॉन्ग्लोमेरेट फर्म्स में इन्होंने नाम भी लिया है पांच का। The big five consisting of Reliance group, यहाँ पे आप नाम भी देख सकते हो, मैं मार्क कर देता हूँ। रिलायंस ग्रुप ये पहला, टाटा ग्रुप दूसरा, आदित्य बिरला ग्रुप तीसरा, अदानी ग्रुप चौथा एंड भारती टेलीकॉम मतलब भारती एयरटेल ये पांचवा। Have grown at the expense of smaller local firms, said Viral Acharya ji, who was Reserve Bank of India Deputy Governor between 2017 and 19. At the same time, government sky high tariffs, और यहाँ पे आप आगे पढ़ सकते हो। सो, यहाँ पे इन्होंने कहा है कि ये जो पांच है, Reliance group, Tata group, Aditya Birla group, Adani group and Bharti Telecom, Bharti Telecom, ये इतने बड़े ग्रुप हो चुके हैं और ये इतना Monopoly बना चुके हैं या डुपोली, duopoly बना चुके हैं। Monopoly मतलब कि कोई एक चीज़ है जिन पे इन्हीं का राज है, मतलब यही जो है सिर्फ यही है और कोई नहीं है आसपास, कोई कॉम्पिटिटर में है ही नहीं, इसको कहते हैं Monopoly. Duopoly मतलब दो कंपनीज है जो आपस में सिर्फ कम्पीट करती है और बाकी कोई है ही नहीं, तो ये duopoly हो गया। तो ये चीज़ जब तक ब्रेक नहीं होगा तब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। क्यों ऐसा क्यों है ये भी पढ़ते हैं आगे, तो इसको आप देख सकते हो। इंडियाज बिगेस्ट कॉन्ग्लोमेरेट्स मतलब उन पांचों की बात हो रही है, which wield immense pricing power, मतलब इनके पास प्राइसिंग पावर है, मतलब जितना प्राइस वो चाहते हैं उसको इंक्रीज कर देते हैं, मतलब प्राइसिंग पावर इसी को कहते हैं कि उन्होंने जो प्राइस चाहा वो इंक्रीज करके उतना प्राइस कर सकते हैं, तो प्राइसिंग पावर इसको कहते हैं। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। In retail resources and telecommunication sector, अब जैसे टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर है तो उसमें जियो हो गया, एयरटेल हो गया और उनके बाद कुछ है ही नहीं, मतलब जियो और एयरटेल, इसके बाद और कुछ चलता ही नहीं है। इसी वजह से आपने ये भी देखा होगा कि वी आई को जो है, आपने अगर न्यूज़ सुना होगा कि बहुत ज़्यादा उन पे लोन था तो उनके लोन को इक्विटी में कन्वर्ट कर दिया, कर दिया गया दस रुपये के इक्विटी पर, तो वो चीज़ भी है। तो टेलीकम्युनिकेशन में जिससे एक हमारा कंपटीटर और इंक्रीज हो जाए, duopoly जो है वो एयरटेल और जियो का ये ब्रेक हो सके, तो इसी वजह से ये किया गया। कंट्रीब्यूटिंग टू एलिवेटेड इन्फ्लेशन, जो इन्फ्लेशन की बात हो रही है, and should be broken up a former central banker said. Okay, so ये एक बात हो गई। अब आगे बढ़ते हैं।
The big five consisting of Reliance Group, Tata Group, Aditya Birla Group, Adani Group and Bharti Airtel. यही चीज़ है जो यहाँ पे लिखी गई थी। यहाँ पे आप देख सकते हो at the same time the government, ओ ये चीज़ वही है जो लिखी गई थी यहाँ पे, ये जो चीज़ है ये वही सेम चीज़ है, तो मैं इसे स्किप कर देता हूँ। उसके बाद creating national champions which is considered by many as the industrial policy of many, एक second, creating national champions which is considered by many as the industrial policy of New India appears to be feeding directly into the into keeping prices at a high level, said Acharya, who is a professor जो भी है, uh, Stern School. तो वही चीज़ है, नेशनल चैंपियंस को बनाना इंडिया के लिए उतना सही नहीं है, मतलब ये अच्छी बात है बट ये इंडिया के लिए उतना सही नहीं है क्योंकि जैसे मैंने कहा और जैसे लिखा भी हुआ था कि अगर एक Monopoly हो जाता है या फिर यहाँ मान लो इस तरह से duopoly हो जाता है, यहाँ पे एक डी यहाँ पे एक डी, तो इस तरह से अगर duopoly होता है तो इसमें क्या होता है, प्राइसिंग पावर हो जाता है और उसकी वजह से ओवरऑल पूरा कंट्रोल हो जाता है। एक और चीज़ है जो मैं आपको बताता हूँ, जैसे अगर मान लो ये चीज़ शायद लिखा भी होगा नीचे, मैंने देखा भी था, एक सेकेंड, ओके सो यहाँ पे आप देख सकते हो, part of Acharya's reasoning was the Indian consumers who couldn't fully benefit from input price decline as the big five companies control manufacturing of metals, coke, refined petroleum products as well as retail trade and telecommunications. तो वही चीज़ की बात हो रही है, अगर मान लो मेटल का प्राइस नीचे आता है या फिर किसी भी चीज़ का प्राइस, कोई भी इनपुट प्राइस, कोई भी रॉ मटेरियल का प्राइस, कुछ भी अगर नीचे आता है तो इससे क्या होता है, आप देखते होगे, अगर आपने देखा होगा बैलेंस शीट एंड आपने अगर देखा होगा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट, तो उसमें लिखा रहता है OPM, operating profit margin. तो जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन होता है वो इंक्रीज हो जाता है कब, जब गुड्स के प्राइसेस नीचे आ जाते हैं तो वो इंक्रीज हो जाता है। बट जब वो ऊपर चले जाते हैं, मतलब मान लो कि ये चार्ट है, ये एक चार्ट है और इस तरह से ये ऊपर चला गया, तो इस जगह पे इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है, उनका जो प्रॉफिट है वो कम हो जाएगा, तो वो ये प्राइस को इंक्रीज कर देंगे क्योंकि उनका प्रॉफिट कम हो जाएगा, या फिर अगर वो लॉस में होंगे तो प्रॉफिट माल आने के लिए प्राइस को इंक्रीज कर देंगे। बट जब ये नीचे आएगा, क्योंकि एक टाइम पे तो ये नीचे आना ही है, इसको इन्फ्लेशन की वजह से ऊपर गया हो, कोई भी वजह से ये ऊपर गया हो, तो एक टाइम पे इसको नीचे आना है। तो जब ये नीचे आएगा तो उस टाइम पे ये जो प्राइस है, मान लो दस रुपये का था, इन्फ्लेशन की वजह से वो पंद्रह रुपये का हो गया, तो अब ये जो पंद्रह रुपये का ये तो हो जाएगा क्योंकि उनके पास प्राइसिंग पावर है। अब अगर ये जो है प्राइस नीचे आता है तो इनपुट प्राइस जो है वो नीचे आता है, तो उसके बाद ये पंद्रह का फिर से ये दस नहीं होने वाला या फिर पंद्रह का बारह तक नहीं होने वाला, तो प्राइसिंग पावर की वजह से ऊपर चले जाते हैं, ये एक फायदा हुआ। उसके बाद यहाँ पे जो है इनपुट प्राइस जब डिक्लाइन होता है, जब रॉ मटेरियल का प्राइस डिक्लाइन होता है, तब इनको फ़ायदा हो जाता है और इसके वजह से हमें रिटेल कंज्यूमर्स को कोई फ़ायदा नहीं होता। तो ये चीज़ भी यहाँ पे लिखी गई है और बहुत सारी चीज़ें हैं, बट ये मेन चीज़ें हैं, आप आगे देख सकते हो, ये पूरा यहीं तक ऐसा है, इसके बाद कुछ और है। ओके सो इसको आप देख सकते हो, मैं यहाँ पे वेबसाइट भी आपको बता देता हूँ, ये इकोनॉमिक टाइम्स है, तो आप सिंपल से सर्च करोगे तो आपको पता चल जाएगा, आप इसको आगे रीड कर सकते हो। अगर बात करें तो ये आज का ही है, थर्टी मार्च 2023, मतलब आज का ही न्यूज़ है।
12:46 अराउंड एक बजे का न्यूज़ है और अभी पता नहीं वीडियो अपलोड होते होते कितना टाइम हो जाएगा, बट यही था गाइज आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। आपको क्या लगता है ये चीज़ सही है या गलत है? Viral Aacharya जी ने यहाँ पे जो भी कहा आपको समझ में तो आ गया होगा। अब गाइज ये सही है या गलत है या फिर इसमें और भी कुछ किया जा सकता है, जो भी आपको लगता है आप कमेंट करके हमें बता सकते हो। उसके साथ गाइज आप जो वीडियो है जो मैंने आपको बताया था कि इस वीडियो को आप देख लेना स्टार्टिंग में, जो कि आपको कार्ड वार्ड में दिख रहा होगा, तो वहाँ से भी उस वीडियो को देख लेना। आप यहाँ पे सर्च करोगे सिंपल सा viral acharya न्यूज़, तो यहाँ पे आपको सेकंड या थर्ड पे मिल जाएगा। ओके, सो यही वाला न्यूज़ है, फर्स्ट वाला। आप सिंपल सा viral acharya भी सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ये जो न्यूज़ है इसको आप इकोनॉमिक टाइम्स इसको क्लिक करके आप रीड कर सकते हो। तो बस गाइस मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नए और इंटरेस्टिंग न्यूज़ के साथ और अपडेट के साथ। सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन भी मिलना चाहिए LATEST UPDATE को लेटेस्टली पाने के लिए, एज सून एज पॉसिबल पाने के लिए। तो बस गाइस मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।